Trigonometry.
I am Manish Kumar Tiwari from the Brilliant Tutorials. My tutorials belongs to CBSE and Bihar Board 3rd to 12th.
आज के वीडियो लेक्चर में हम जाने हैं कि ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन के फॉर्म में हमें सिक्स फंक्शन मतलब कि दिए जाते हैं, जिनमें दो क्राइटेरिया आपका होता है। तीन फंक्शन मेन फंक्शन के अंतर्गत में आते हैं और तीन फंक्शन जो आता है वो आपका रेसिप्रोकल फंक्शन के रूप में आता है। तो इसका रिप्रेजेंटेशन जो हम करेंगे वो सुपर हेक्सागोन के फॉर्म में करेंगे। जैसा कि आपको सिक्स फंक्शन के बारे में यहाँ पर जानकारी दिया गया है। तो मेन फंक्शन जो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि टेन थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा होता है, ये भी मैंने बताया था कि टेन थीटा का जो रेसिप्रोकल फंक्शन होता है वो आपका कॉट थीटा कहलाता है। इसी प्रकार जो साइन थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है उसी को हम लोग कहते हैं कोसेक थीटा, और इसी प्रकार कॉस का जो रेसिप्रोकल होता है वो आपको बताता है कि हम साइन थीटा है। इस प्रकार हम जान पाएंगे कि साइन थीटा, साइन थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है, साइन थीटा का रेसिप्रोकल मैंने क्या बताया, वन बाई कॉसेक थीटा। इसी प्रकार मैंने क्या बताया, कॉस का उल्टा है आपका सेक, कॉस थीटा तो उल्टा है तो हम इसे उलट के रखेंगे तो one by
The Brilliant Tutorials CBSE and BSEB 3rd to 12th Amarpura Road, Naubatpur Lock Patna 801109.
Sec theta होगा। इसी प्रकार जो आपका होगा टेन थीटा, देखिए मेन फंक्शन के रूप में यहाँ पर टेन थीटा, और टेन का जो उल्टा होता है रेसिप्रोकल होता है वो आपका क्या होता है, कॉट थीटा। तो इसे चूंकि ये डायरेक्टली इसके प्रॉपर्टी को दिखाता है, यही कारण है कि इसको सुपर बोला गया। चूंकि इसके रिप्रेजेंटेशन को हम हेक्सागोन के फॉर्म में दिखा रहे हैं, इसलिए इस मेथड को हम सुपर हेक्सागोनल मेथड कहते हैं। अब इसी प्रकार यदि अदरवाइज हम दूसरे फॉर्म के रूप में इस्तेमाल करें तो आपका हम ये इस्तेमाल कह सकते हैं कि कोसेक का उल्टा साइन होता है और साइन का उल्टा कोसेक होता है। तो हम यदि पलट के लिखेंगे तो हम क्या बोलेंगे कि कोसेक थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है वो साइन होता है, मीन्स दोनों एक दूसरे का उल्टा होता है। या इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि सेक थीटा का जो रेसिप्रोकल होता है वो आपका होता है कॉस थीटा होता है। इसी प्रकार यदि हम बात करें कॉट थीटा की तो हम बोलेंगे कि cot theta equal to formula होता है वन बाई टेन थीटा की। एक बार हम और रिपीट कर रहे हैं, साइन का उल्टा कोसेक होता है, कोसेक का उल्टा साइन होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, सेक का उल्टा कॉस होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है, कॉट का उल्टा टेन होता है। मतलब कि ये ऊपर और नीचे वाला जो फंक्शन है एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, और रेसिप्रोकल वाले चीज़ में यदि हम गुना करते हैं तो इनका वैल्यू वन के बराबर होता है। आइए दूसरे स्टेप्स में इसको हम जानते हैं।
पहले स्टेप्स में मैंने अंतिम में बोला था कि दोनों का जो प्रोडक्ट होता है वो वन के बराबर होता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पर मैं बोलूँगा कि ये जो साइन है और कोसेक है, यही दोनों में मैं गुना करूँगा तो इसका वैल्यू वन होगा। इसी प्रकार मैं कॉस और सेक में गुना करूँगा तो इसका भी वैल्यू वन होगा। टेन और कॉट में भी गुना करूँगा तो इसका वैल्यू वन होगा। जैसा कि मैंने पहले स्टेप्स में आपको बताया था ये दोनों एक दूसरे का उल्टा होता है। आप देख भी सकते हैं यदि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो इसका वैल्यू वन के बराबर होगा। तो चलिए हम इस मेथड में वही काम करेंगे। तो सबसे पहले यदि हम इस साइड में चलें तो मैं बोलूँगा कि साइन और कोसेक एक दूसरे का जब गुना करेंगे cos theta into sec theta equal to one. इसी प्रकार मैंने बताया कि साइन थीटा इंटू साइन और कोसेक का गुना वन, कॉस और सेक का भी गुना वन, यानी कि हम यहाँ पर कोसेक थीटा लिखेंगे तो इसका वैल्यू वन के बराबर होगा। इसी प्रकार हम बोल सकते हैं कि टेन थीटा इंटू आपका कॉट थीटा होगा तो इसका भी वैल्यू वन होगा। ये मायने नहीं रखता है कि आप कॉस को आगे रख रहे हो या सेक को आगे रख सकते हो, आप दोनों को पलट के भी रख सकते हो, इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। अब इसका इस्तेमाल कहाँ होगा, तो एग्जाम्पल के तौर पे हम बता रहे हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है sine theta into cosec theta तो वन, कहने का मतलब है कि थीटा का दोनों मान समान होना चाहिए, यानी कि साइन वन डिग्री रहे इंटू कहीं पर आपका कोसेक वन डिग्री का वैल्यू पूछे तो आप वहाँ पर डायरेक्टली बता सकते हैं कि इसका जो वैल्यू होता है वो वन के बराबर होता है। इसी प्रकार यदि ऐसा दिया हुआ रहे कि tan five degree into cot five degree तो इसका वैल्यू कितना होगा, तो इसका वैल्यू जो है सो वन के बराबर होगा। अब हम इसी प्रकार यहाँ पर काम करेंगे। तो ये जो फार्मूला होता है वो आपका काम करता है कि यदि हम वन फार्मूला को निकालना चाहते हैं तो मेरे को टू और बाई थ्री में डिवाइड करना होगा, यही इसका मेन रूल है। फॉर द एग्जाम्पल, जैसे यदि हम टेन थीटा हैं और टेन थीटा को यदि हम वन मानते हैं और साइन थीटा को आपको टू मानते हैं और कोसेक तीसरा स्थान पर है कॉस, कॉस कोसेक नहीं कॉस, तो यदि हम वन को लिखेंगे तो वन को प्राप्त करने के लिए टू और थ्री के स्टेप्स में भाग देना पड़ेगा। Means tan theta equal to sine theta और बाई कॉस थीटा। इसी प्रकार यदि हम साइन को निकालना चाहें साइन थीटा, तो साइन थीटा के लिए ये फर्स्ट काम करेगा तो ये सेकंड हो जाएगा, मीन्स कॉस थीटा और बाई कॉट थीटा होगा। इसी प्रकार यदि मेरे को कॉस थीटा का वैल्यू निकालना हो तो हम बोल सकते हैं कि cos theta equal to cot theta और बाई आपका हो जाएगा कोसेक थीटा।
इसी प्रकार यदि हम चाहें और भी आगे बढ़ना तो हम वहाँ पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी प्रकार यदि हम लिखें तो हम यहाँ पर यह भी लिख सकते हैं कि यदि मेरे को कोसेक थीटा निकालना हो, जी हाँ कोसेक थीटा इस टर्म्स में भी वही फिगर है, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि कोसेक थीटा यदि फर्स्ट फंक्शन है तो इसके लिए सेकंड फंक्शन जो होगा वो आपका सेक थीटा होगा। तो मैं इसे तीसरे से भाग दूंगा तो इसके लिए वन टू और ये थ्री होगा, तो इसमें मैं डिवाइड करूंगा तो tan थीटा हो जाएगा। इसी प्रकार यदि मेरे को सेक थीटा का फॉर्मूला निकालना हो तो मैं बोलूँगा कि tan थीटा आएगा और tan थीटा में मेरे को डिवाइड करना होगा साइन थीटा से। इसी प्रकार यदि मेरे को tan का वैल्यू चाहिए, मीन्स सेक हो गया आपका, आपका कोसेक भी हो गया, कॉट नहीं हुआ था, तो यदि मैं कॉट को डिफाइन करना चाहूँ तो कॉट के लिए फर्स्ट खुद होगा, जबकि इसके लिए सेकंड जो टर्म होगा वो ये होगा कोसेक थीटा, और थर्ड जो टर्म होगा वो आपका हो जाएगा सेक थीटा। अब हम लोग जानेंगे कुछ अदर चीज़ों के बारे में भी, उसके लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मतलब कि पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।